हलो वीवर्स आपका स्वागत है माई चैनल वोल्टू फॉट्टी मैक में आज हमें गीजर रिपेर करने जा रहे हैं और आपको बताते हैं कि गीजर की टेस्टिंग और गीजर को कैसे हमें चेक करना है मल्टी मीटर को हम ले लेते हैं और एलिमेंट के प्रॉंट में लगा रहे हैं आप देख रहे होंगे देखिए मल्टी मीटर के दोनों प्रॉंट एलिमेंट में लगा दिया है और देखिए एलिमेंट हमारा बता रहा है एक हम एलिमेंट पे लगाएंगे और एक हम बाडी पे भी टेच करेंगे जैसे अगर अर्थ होगा तो बाडी पर अर्थ आ रहा है तो हमारा एलिमेंट खराब होगा और अर्थ नहीं आ रहा है तो हमारा एलिमेंट ठीक है आप देख सकते हैं मल्टी मीटर हमारा एलिमेंट सही बता रहा है तो हमारा गीजर नहीं चल रहा था तो हम इसकी लीट को भी चेक करेंगे लीट हमने ले लिए एक प्रॉम्ट हम लीट पे लगाएंगे ठीक है दोनों प्रॉम्ट हमने लीट पे लगा लिए नहीं बता रहा है अब हम एक प्रेम्ट लीड पे लगाएंगे और एक एलिमेंट के तार पे लगाएंगे अगर बता रहा है लाएं तो हमारा वायर सही है नहीं बता रहा है देख सकते हैं अब नहीं बता रहा है तो हमारा लीट की गड़वर थी इस गेजर में हमें लीट की गड़वर दिखाई दी है हम थर्मो स्टेट को भी इसके चेक कर लेंगे यह आटो होता है आटो कट भी होता है और थर्मो भी होता है यह दोनों टूइन वैन काम करता है इसका नीचे प्राउम्ट लगा लेंगे और नीचे पिनों की पिन पे लगा लेंगे और मल्टी मीटर पर आप नजर करिए वीवर्स देखिए बता रहा है यानि कि हमारा एक टो लाइन सही है दूसरी हम चेक करेंगे दो प्राउम्ट हैं एक हमने जो है उपर लगा लिया मल्टी मीटर के प्राउम्ट को और एक नीचे किलिप में लगाएंगे मल्टी मीटर में आपको दिख रहा होगा ये भी सही बता रहा है फिर से दुबारा दिखाते हैं वीवर्स यह हमें continuity जो है दे रहा है देखते हैं वीवर यह हमें continuity दे रहा है देख रख सकते हैं मीटर में तो यानि कि हमारा thermostat और autocut यह हमारा बेटर है ठीक है वीवर सब हम इसकी lead को ले लेंगे और इसको आगे से काट लेंगे जो हमारा बाइर आगे से अगर damage है उसको हम काटे ले रहें देख रहेंगे और पुना इसकी lead को हम छील कर फ्रेश lead उपर से उसका जो है छील लेंगे और इसके जो है दोनों wire को अलग अलग करके फिर से हम इसके connection करेंगे और इसको fit करेंगे प्लास से इसको हम छील लेते हैं हाले लिए आप देख रहे होंगे कि यह गीजर का wire है तो इसलिए hard होगा तो इसलिए छिलने में थोड़े सी दिक्कत हो रही है हम इसको proper छील के दोनों तारों को अलग कर लेंगे तब ही इसको जो है इसके फिर उपर connection वापसी में connection कर देंगे और फिर इसको चेक करेंगे इसलिए इसके wire छीलने के पाद इसका pipe एक चेंज करना है पैप इसका खराब है वीवर इसका pipe चेंज करेंगे पैप लेंगे इसका एक पैप खराब था एक फिटिंग तो यह हमने शॉर्ट फिटिंग लिए है जो 18 इंची की है इसको आप इसली हाथ से भी टैट कर सकते है रिंच की जर्वत नहीं इसमें टैट करने का एक आम बेश्टि की बनीवी उसके सहारे से है M 가장 कंखे है जो की réalitéhhh करते हैं यह से पानी जाएगा और भगले से हीट हमें जो गरम पानी मिलता है गिजर से गरम होके इस वाले पाइप से मिलता है तो जहां, पानी भरता है जितरसे वो पैप हमारा खर decis लिए हम लिए पैप को चेंज कर रहे हैं निचे का पैप आमने लगा लिया इब हम उपर का पैप अच्छे से टैट कर देंगे आप देखरों में, वीवर्थ, हम हाथ से अच्छे से टैट करें दे रहे हैं ये फिटिंग जो आती है ये हाथ से आप टैट कर दिये प्रोपर टैट हो जाता है को दिक्कत नहीं है गराम होगा तो पकड़ लेता उसको और इसे इसमें देखिए टामी दीवी ये प्लास्टिकी बनीवी कमपनी की ये टैट हो गया है पानी का प्रेशर खोल देंगे ताकि पानी उसमें जाता रहा है खाली नहीं रहें गीसर को कभी भी आप जो है खाली नहीं चेक करेंगे जिसके वज़े से कभी भी एलिमेंट को दिक्कत हो सकती है कि एक प्राउंट से एक वायर हम थर्मो स्टेट में डालेंगे और दूसरा प्राउंट भी हम थर्मो स्टेट में देंगे कि यह दोनों टैरक थर्मो स्टेट में जाता है फिर यह ही आटको आटो कट है यह थर्मो का काम करता है टैरक जाकि किलिप में बैड याता है दोनों तार जो इसमें लगा लेंगे इंडिकेटर के तार हमारे पहली से कनेक्शन हुए में हमें सिर्फ दो बार इसमें लगाने हैं दोनों वायर के हम अच्छे से कनेक्शन कर लेंगे टैट कर देंगे पेज अच्छे से टैट करना है धीला ना रहें क्योंकि हाई वोल्टेज रहता है ये दो सार बाट एलमेंट होता है इसलिए अच्छे सा कर टैट होगा तो यहां स्पार्क नहीं करेगा और अगर इस्पार्क करता है तो आगे दिक्कत हो सकती है यहां से शौट शत्कित भी हो सकता ह तर्म hoshtẹd को अब हम डालते हैं element में में जो हमारी assembly लगी होती है assembly के अंदर एक लंबा सा एक प्रइप लगा हुता छेद हो ता स्थिक नदर जो रचला आँए ड़िया है यह अपका element की भाचो में जाके बाइड़ जाता है incoh ठाल दियो अच्छे से इसको टैट कर लेंगे पिलास से थोड़ा टैट कर देंगे पीछ है लावायर जो लीड हमारी खीचे तो वो जो है इफेक्ट ना दे एलिमेंट को थर्मों को यह हमारे दोनों कनेक्शन हो चुकिए है विवर्स अब इसके कवर को हम बन कर लेंगे असानी से कवर क को अग्दम क्लोज करने के बाद यह हमारा कंप्लेट हो जाएगा कि कवर को लगा लेते हैं अच्छे से इधर वाला पल्ला भी हमागे कर लें ताकि लीड फसे ना हमारी इस्टील स्कुरू से हमारा कवर टैट है तो विवर्स दो खाचे हैं खाचों में कवर को बिठालके इस्टील स्कुरू से इसको टैट कर लेंगे दो इस्टील स्कूरू लगे थे दोनों तरफ के पल्ले दो तरह के खाचे हैं खाचे में जाके बैठ के एक पीछे स्कूरू लगाए एक आगे स्कूरू लगाए दोनों पल्ले टैट हो जाते हैं तो पीछे आला पल्ला पहले हम स्कूरू लगाकर इसको टैट कर लेते हैं हैंड टूल का इस्तिमाल करेंगे हम तो बड़े पेज़का से हम पीछला आला स्कूरू टैट कर लेते हैं अच्छे से गैप ना हो और हमारे कोई तार भी कवर में न दबे जिसके से जो है दब कर तार छील जा और किरणा जा ऐसा कुछ तो यह चीज देख कर ही हमें कवर को टैट करना यह पीछा पल्ला हमारा टैट हो गया है अब अगला आला कवर टैट करेंगे वीवर्स कवर जो है टैट कर लेते हैं लीडो को देख लेंगे लीडे न दबे तो वीवर्स आपको जो है हमारे अगले अले कवर में तो एलेडी दिख रही होगी एक रेट कलर की एक ग्रीन कलर की एलेडी दिख रही होगी तो कवर को टैट करके फिर चेक करते हैं अगर हमारा जो है गीजर ओके हो जाएगा तो हमारी एलीडिया गिलो करने लगेंगी यह हम इसक्रू लगा लेते हैं और इसको अच्छे से इसको टैट कर लेते हैं यही इसक्रू आखरी है इसको टैट होने के बाद हमारे गीजर ओकि हो गिया है पहले हमने आपको बताई दिया है कि इसकी testing वगरा सब बताई दिये अब सिर्वीज के जो है इसका wire हम में हम line देते हैं line देने के बाद फिर आपको check करके दिखाते है कि हमारा das चालू हो गिया तो viewers हमने output दे दिया है यह देखिए आप देख सकते हैं हमारी लाइटे जलने लगी है हमारा गीजर ओके हो गिया है दोबारा आउन करते हैं यह देखिए